ने देखिए पिछले कल हमने जो बैठर करी थी UD की और मिन्सिपल कॉर्परेशन की उसमें ये फैसला लिया गया है कि जितने भी स्ट्रीट वेंडर्स है चाहे वो कोई समान बेच रहे हैं कोई गोड्स बेच रहे हैं पर्टिकुलरली जो खान पीन का समान बेच रहे हैं एक्षन होना चाहिए क्योंकि सफाई वाला खाना बिखना चाहिए उसके लिए जो फूड एन सेवल सप्लाइज के डिपार्टमेंट के लोग है वो इसको उपर देखेंगे नगर क्योंकि इसमें बहुत सी चिंताएं लोगों ने व्यक्त करी थी और इसमें कुछ अशंकाएं भी व्यक्त करी गई थी तो इसको हमने समझते हुए और जिस तरीके से उत्तर परदेश में भी वहाँ पर भी जो रेडी फडी वाले है खास करके उनके लिए ये करने का निर्ने किया है कि वहाँ पर जो है आपको अपना उसमें नाम और आईडी लगाना होगा तो हमने भी इसको यहाँ पर पूरी मजबूती सी लागू करने का निर्ने किया है कि जो भी अपना दुकान चला रहा है रेडी फडी चला रहा है उसको अपना आईडी अपन कोई समस Св Jur suppose आती है कोई पर दर्श्यता से इसके कारवाई जो है वह करवाई जा सकते हैं ना लाइसेस्ट तो उनको लगाना ही बड़ता है नी जो मWe जो स्ट्रीट वेंडिंग कमिटी है। उसके माध्यम से कमिटी को माध्यम से ved S काट्स बनाए जाएंगे और उसके उपर उनकी फोटो उनका जो रहे स्ट seben नंबर और सब चीज उसके अउपर दी जाएगी और उसको हमने जो है पटिकुलर्ली में अपने DON'T सेकेटरी है उनको भी मैंने कहा है कि पर्टिकुलरली इसमें जो खाने पीने का जो स्टॉल्स लगे है उसके उपर भी इसको इंप्लिमेंट किया जाएगा यह जरूर है कि प्रात्मिक्ता उनको दी जा सकती है मगर क्यूंकि पहले भी ऐसे कई कानून हिमाचल प्रदेश सरकार ने लाए हैं पूर में भाजपा की सरकार ने भी लाए हैं कॉंग्रेस की सरकार ने भी लाए हैं मगर वो हमेशा माननिया हाई कोर्ट से जो है वो रद हो गए है इसलिए हम ऐसा कोई भी निरने नहीं लेना चाहते जो कल को judicial scrutiny में आकर जो है वो जो है स्टे हो जाए इसलिए हमने ये रखा है कि हम उसमें रखेंगे SCST के लिए भी रखी गई है और कुछ यो हमारे physically handicapped है उनके लिए भी रखी गई है जो हमारी महिलाएं है खास करके divorces है उनके लिए भी इसमें हमने provision रखा है तो इस तरीके से इसको इसकी जो constitution है उसको हमने बनाया है